Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal. दोस्तों, आज की वीडियो में बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि बोर्ड एग्जाम का रिजल्ट किस दिन आएगा। तो दोस्तों, पूरा वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या नए हैं मेरे चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बता दूं, दोस्तों CBSE board exam के बच्चे और 12th के और 10th के और यूपी बोर्ड के बच्चे सभी के लिए ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बता दूं, आज 16 जून है और there has been a lot of anticipation among the CBSE class 12 board exam 2021 students regarding their results. Media report states that the Central Board of Secondary Education will likely release the CBSE Class 12 Board Exam 2021 result by 15 August. जी हाँ दोस्तों, CBSE 12th का जो result है वो 15 अगस्त तक आ जाएगा, ऐसी अनाउंसमेंट हो गई है। It is learn that the Uh, on Friday 11th June, Deputy Chief Minister Manish Sisodia wrote the Union Education Minister Ramesh Pokhriyal. Generally, the theoretical subjects comprises 70 marks each out of 100 marks. So to calculate the result, the following things can be taken into consideration. 20 marks each of class 11th and 10th exams, यानी 40 marks in total, 30 marks weightage for pre-board exam and remaining 30 marks can be allocated for practical exams. तो ये इवेल्युएशन क्राइटेरिया रहेगा मार्क्स का। तो ये 12th board exam के स्टूडेंट्स के लिए बेहद खास न्यूज़ है। और यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए बता देती हूँ कि आपका रिजल्ट जो है जुलाई के फर्स्ट वीक में यानी 1 से 5 जुलाई के बीच में आ सकता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही लेटेस्ट अपडेट था सभी बच्चों के लिए। अगर आपको ये अपडेट अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। हर लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you.